नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका जीएस गुरु विकल चैनल पर। और हम लोग आज डैम पढ़ने वाले हैं, पा, Power Projects, dam, river और किस नदी पर यह बना है, इसको हम लोग पढ़ेंगे। ठीक है, यहाँ से एक क्वेश्चन ज़रूर होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ठीक है, और हमने उन नदियों का कलेक्शन लिया है, उन डैम का कलेक्शन रखा है जो अपने नाम में डिफरेंट है। जैसे जिस नदी पर जो डैम है और उसी नाम से है तो फिर वो याद हो जाता है। जैसे चंबल बांध है तो चंबल नदी पर होगा, तो इसको याद करने के ये नहीं भी अगर रहेगा तब भी आपको याद हो जाएगा। ठीक है, ऐसे नाम लिए हैं जो डिफरेंट हैं। ठीक है, जैसे एग्जाम्पल के तौर पर देखें तो इडुक्की, तो इडुक्की और पेरियार नदी पर है, तो ये कहीं से पता नहीं चल रहा है। तो इस तरह से ऐसे अगर हमने तैयार कर लिया तो हमारे सारे कठिन क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएंगे। सरल क्वेश्चन तो वैसे भी हम लोग कर लेंगे एक बार। और इस आपको पीडीएफ भी एक दो दिन में मिल जाएगा, तो उसे आप वहाँ से भी रिवीजन कर पाएंगे। तो फिलहाल आज हम लोग ये जो रिवर डैम हैं और रिवर वैली प्रोजेक्ट हैं उनको हम लोग पढ़ने वाले हैं। बस आप वीडियो को देखते जाएंगे ध्यान से, एकदम कंसंट्रेट करके, और कब आपके मन मस्तिष्क में बैठ जाएगा आपको खुद नहीं पता चलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला डैम है इडुक्की परियोजना। इडुक्की प्रोजेक्ट है, इडुक्की डैम जो है यह केरला में है। अगर आपको याद हो एक आईआईटी भी है केरला में, इडुक्की में ही। ठीक है, एनआईटी इडुक्की भी है। तो आईआईटी एनआईटी वहाँ पर केरला में है, उससे भी आप जान रहे होंगे और नहीं भी जान रहे हैं तो जान लीजिए कि इडुक्की डैम जो है वह पेरियार नदी पर बनाया गया है। पेरियार नदी पर कहाँ पे? केरल में स्थित है। तो केरल में है इडुक्की डैम। और ऐसे भी क्वेश्चन आ जाएगा कि इडुक्की डैम किस राज्य में है, इडुक्की बांध किस राज्य में है। ठीक है, बांध क्या होता है भाई, और इसको मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट क्यों कहते हैं? क्योंकि मान लीजिए ये रिवर बह रही है, ये रिवर ऐसे बह रही है। अब क्या करते हैं, इस तरह से बहने से कभी-कभी क्या होता है, जब बादल फट गया है, बहुत ज़्यादा बारिश हो गई ऊपर के स्थानों में, तो बहुत ढेर सारा पानी नीचे की ओर आता है। तो यहाँ कोई गांव है, यहाँ लोग रह रहे हैं, तो इन पर बाढ़ आ जाती है तो ये डूब जाते हैं, तो इससे भी बड़ी परेशानी होती थी। इसी कारण भारत में भी जैसे दामोदर को बंगाल का शोक कहते हैं, कोसी को बिहार का शोक कहते हैं, और अभी हम लोग रिवर्स पढ़ भी रहे हैं। तो यहाँ इसी समय हम जब ये डैम पढ़ लेंगे तो जब हम रिवर में बात बताएंगे तो आपको बातें समझ में आएंगी। हम पेरियार नदी जब केरला में पढ़ाएंगे तो आप बताएंगे कि यहाँ इडुक्की डैम है। इसीलिए मैंने सोचा कि पहले मैं डैम पढ़ा देता हूँ, फिर रिवर वाला टॉपिक कंप्लीट करता हूँ। ठीक है, फिर आते हैं अब आगे देखते हैं। तो फिर क्या होता है कि जब नदियाँ जो हैं वो ऐसे बह रही होती हैं, अब बाढ़ से बचने के लिए, और साथ ही मान लीजिए यहाँ पर कोई गांव है, यहाँ पर कोई क्षेत्र है, अब यहाँ तो पानी पहुँच नहीं रहा है, यहाँ भी पानी पहुँचाना है, तो क्या करते हैं उसी पर डैम बनाते हैं, एक बांध बनाते हैं। अब जब यहाँ बड़ा सा बांध बना लेते हैं तो इधर पानी स्टोर होने लगता है, जितना पानी आता है इधर स्टोर हो जाता है।
अब यहाँ स्टोर हो गया तो इधर से ही अब इसको, अब यहाँ ऊँचा भाग हो जाता है तो इधर से पानी जब नीचे की ओर गिराते हैं तो यहाँ टरबाइन लगा देते हैं। टरबाइन अपने आप घूमता है तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जनरेट होके और यहाँ बिजली बनने लगती है, करंट बनने लगती है। तो उसकी बिजली तो पहला काम होता है कि हमें बिजली मिलने लगती है, पावर प्रोजेक्ट हो जाता है। दूसरा काम ये होता है, दूसरा काम जब बरसात के समय में इधर बहुत ज़्यादा बाढ़ आ जाती थी, जब पानी बरसता था, तो अब क्या होता है इधर ही पानी को कंट्रोल कर लेते हैं, यहाँ खूब बड़ा ये स्टोरेज हो, हो जाता है। और उसके बाद पानी को थोड़ा थोड़ा करके छोड़ते हैं तो इधर पर कंटिन्यूटी बर, बरकरार रहती है, इधर ज़्यादा फ्लो में नहीं आ पाता तो इधर ज़्यादा बाढ़ नहीं आती। तो दूसरा हमारा काम हो गया कि हमें बाढ़ से राहत मिल जाती है। तीसरा सबसे बड़ा काम हो जाता है, अब जब यहाँ पानी स्टोरेज है तो यहीं से नहरें निकाल लेते हैं और नहरों को जहाँ जहाँ असिंचित क्षेत्र है, जहाँ सिंचे सिंचित नहीं है, उन क्षेत्रों में जा जा के हम क्या करते हैं भाई, ऐसे ऐसे नहरें निकाल के सिंचाई कर लेते हैं। तो ये इसके मल्टीपर्पज़ काम हो जाते हैं। वाटर लेवल भी इससे बढ़ जाता है, वाटर स्टोरेज भी हो जाता है, वरना ये सारा पानी जाके समुद्र में मिल जाता है। तो इसके ऐसे बहुत सारे काम हैं, इस कारण इसको रिवर वैली प्रोजेक्ट या मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट कह दिया जाता है। इस प्रकार यह प्रोजेक्ट बन जाता है। उम्मीद है बात समझ पाए होंगे। अब इन्हीं बातों को हम लोग को तैयार करना है। तो देखिए इडुक्की प्रोजेक्ट जो है वो इडुक्की डैम बनाया गया और यह जो है पेरियार नदी पर बनाया गया है। किस राज्य में है? केरल में। तो दो तरह क्वेश्चन बनेंगे। पहला क्वेश्चन पूछ सकता है कि इडुक्की डैम किस नदी पर बना है, तो पेरियार नदी, चार ऑप्शन दे दिया, पेरियार, पंबा, कावेरी, गंगा, तो आप बता देंगे पेरियार नदी पर। दूसरा, इडुक्की डैम किस राज्य में स्थित है, तो वह केरल राज्य में स्थित है। अब यहाँ से तीन क्वेश्चन तैयार होंगे कि केरल, पेरियार नदी किस राज्य में बहती है, तो उसका भी आंसर होगा कि केरल राज्य में बहती है। ठीक है, अब चलते हैं दूसरा, उकाई प्रोजेक्ट, उकाई परियोजना। उकाई पर प्रोजेक्ट जो है ताप्ती नदी पर है, ताप्ती नदी पर गुजरात में। ठीक है, ये भी बड़ा जो है बहुत ही इम्पॉर्टेंट प्रोजेक्ट है उकाई प्रोजेक्ट, इस कारण से आप इसे ध्यान रख लेंगे। और इसके नाम से देखिए बिल्कुल भी आप गेस नहीं कर सकते कि यह किस नदी पर होगा, इसलिए आपको यहाँ पर तैयार कुछ चीज़ें होती हैं जो याद करनी ही पड़ती हैं। ठीक है, रट्टा मारनी पड़ती है एक तरह से कहना कहें तो, तो इसे रट्टा मार लेना है क्योंकि क्वेश्चन आएंगे। ठीक है, उकाई प्रोजेक्ट ताप्ती नदी पर गुजरात में है। गुजरात में एक है जो है सरदार सरोवर डैम। ठीक है, और तीसरा एक और इम्पॉर्टेंट है जिसे आप लोग बताएंगे, ठीक है, वो भी सरोवर से ही है। गुजरात के तीन बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट हैं, पहला उकाई प्रोजेक्ट, दूसरा हमने नाम ले लिया वरना आप ही को कहते, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। ठीक है, अच्छा आप लोग करंट का वीडियो बिल्कुल नहीं देख रहे हैं। ठीक है, देखिए करंट का आप लोग देखेंगे तो हमको मोटिवेशन मिलेगा कि हम और वीडियो कर बनाएं और ज़्यादा काम करें उस पर। जब आप लोग देखेंगे ही नहीं तो फिर उसमें हमको भी जो है निराशा होती है। तो लगातार देखेंगे और खाली टाइम में देख लेंगे और डेली देखेंगे तो आपको भी फ़ायदा होगा, बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। क्वेश्चन मैं ऐसे बना रहा हूँ कि हमारा खुद का रिवीजन हो, जब पीसीएस का एग्जाम हो तो हम भी वही करंट रिवाइज कर लेंगे और हमारा भी काम हो जाएगा। तो सबके लिए वह इंपॉर्टेंट है। UP triple S C, S S C और पी सी एस तक के प्री वाले एग्जाम में ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उस तरह से आप पढ़ सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं। अगली है ककड़ापारा प्रोजेक्ट। ककड़ापारा प्रोजेक्ट यह जो है यह भी ताप्ती नदी पर है और गुजरात में। यह भी देखिए नाम से बिल्कुल क्लियर नहीं हो रहा है, तो ककड़ापारा जगह है, वहीं पर डैम, डैम बनाया गया है, तो उसे ककड़ा पारा, पारा डैम के नाम से जाना जाता है। ताप्ती नदी पर गुजरात में स्थित है। फिर आते हैं कोल डैम। ये तो 2018 वाले में आया था या 19 वाले में पीसीएस में आया था, नहीं नहीं 2018 में था, और मेरा गलत हुआ था भाई, और बिल्कुल मेरे ध्यान में नहीं था। और कोल डैम आया, मुझे लगा कि कोल कोयले की वजह से होगा, और मैंने स्पेलिंग भी नहीं देखा, ध्यान दिया, और जो है कोल को झारखंड में ऐसे गेस तुक्का लगा दिया और गलत हो गया। और आके जब घर पे पढ़ा तब पता चला कि अरे भाई गलत कर दिया। तो यह कोल डैम प्रोजेक्ट जो है, कोल डैम यह सतलज नदी पर है। कहाँ पे है भाई? हिमाचल प्रदेश में। एकदम आपको रट्टा मार लेना है। कोल डैम, कोल से आप कोयला से गेस लगा सकते हैं, झारखंड छत्तीसगढ़ बिल्कुल नहीं। पूछ लेगा कोल डैम किस राज्य में स्थित है, तो हिमाचल प्रदेश में स्थित है। आगे चलते हैं, गंगा सागर परियोजना। देखिए गंगा सागर से आप वेस्ट बंगाल लगा सकते हैं, क्योंकि वहीं गंगा नदी गंगा सागर के नामक स्थान पर मिलती है समुद्र से, तो आप बिल्कुल भी एकदम ध्यान रखेंगे, इस तरह से कंफ्यूजन नहीं रखेंगे। गंगा सा, सागर प्रोजेक्ट जो है, गंगा सागर प्रोजेक्ट वह चंबल नदी पर स्थित है। कहाँ पे, किस राज्य में? मध्य प्रदेश में, ठीक है। और हमने पिछली क्लास में पढ़ाया भी था चंबल। आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे चंबल नदी किसकी सहायक नदी है, किसकी ट्रिब्यूटरी है। फिर आते हैं छठा, जवाहर सागर परियोजना, जवाहर सागर प्रोजेक्ट, यह भी चंबल नदी पर राजस्थान में है। देखिए कुछ इस तरह से चंबल नदी बहती है, इधर वाले भाग में यहाँ से ये बाउंड्री है, इधर वाले भाग में जो डैम बना है वह जवाहर सागर डैम है, जबकि जो मध्य प्रदेश वाले भाग में आता है वह गंगा सागर डैम है, चंबल नदी पर ही स्थित है, ठीक है। तो इसे भी याद रखेंगे। गांधी सागर डैम भी है, ठीक है। आते हैं नेक्स्ट, आते हैं जायकवाड़ी परियोजना, जायकवाड़ी प्रोजेक्ट, ठीक है। ज़्यादा कबाड़ी लोग कहाँ रहते होंगे? जहाँ पर ज़्यादा इंडस्ट्री होती होगी। इंडस्ट्री सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में है, तो कबाड़ी से याद कर सकते हैं आप। जायकवाड़ी प्रोजेक्ट या गोदावरी नदी पर स्थित है, किस राज्य में? महाराष्ट्र में। तो जायकवाड़ी परियोजना, जायकवाड़ी डैम जो है महाराष्ट्र में स्थित है गोदावरी नदी पर। नेक्स्ट है टिहरी डैम। ये देखिए अभी हमने कल ही आपको बताया था, टिहरी डैम भागीरथी नदी पर और भारत का सबसे ऊंचा डैम है टिहरी डैम, उत्तराखंड में स्थित है। और भागीरथी जब ऑप्शन में ना हो तब हम गंगा नदी लगाएंगे, वरना यह भागीरथी ही सही आंसर होगा। और हमने बताया था कल ही आपको कि भागीरथी और अलकनंदा दो नदियों के मिलने के बाद ही जब देवप्रयाग में मिलती हैं तो इसका नाम गंगा नदी होता है। उसके पहले ये भागीरथी रहती है, ये अलकनंदा रहती है।
अब आते हैं तिलैया डैम। देखिए तिलैया डैम जो है वह झारखंड में स्थित है, बराकर नदी पर स्थित है। बराकर, यह बराकर जो है दामोदर की सहायक नदी है, छोटी सी नदी है। देखिए एक बराक नदी बहती है, बराक, और यह नागालैंड से निकलकर आसाम में बहती है बराक नदी, और फिर बांग्लादेश में चली जाती है बराक नदी। इसके बारे में भी हमने जब ब्रह्मपुत्र रिवर हम लोग पढ़ रहे थे तो वहाँ हमने चर्चा किया है। अब यहाँ है बराकर रिवर, उसमें ए आर जुड़ गया है, बराकर रिवर, बराकर नदी, और इस नदी पर तिलैया डैम बना है, तिलैया प्रोजेक्ट बना है, झारखंड में स्थित है और यह दामोदर की सहायक नदी है बराकर रिवर। आते हैं तुलबुल प्रोजेक्ट। तुलबुल परियोजना जो है वह झेलम नदी पर है, जम्मू कश्मीर में स्थित है। तुलबुल प्रोजेक्ट एकदम याद कर लेंगे, बहुत बार क्वेश्चन आया है तुलबुल परियोजना। फिर है दुर्गापुर बैराज, तो यह जो है पश्चिम बंगाल में है, दामोदर नदी। दामोदर नदी को बंगाल का शोक कहते हैं, पश्चिम बंगाल में बहती में भी है, हुगली की सहायक नदी है दामोदर, और दुर्गापुर बैराज इसी पर बनाया गया है। आगे आते हैं दुलहस्ती परियोजना। दुलहस्ती यह भी चिनाब नदी पर स्थित है। दुलहस्ती चिनाब नदी पर जम्मू कश्मीर में स्थित है, इसे भी याद कर लेंगे, तैयार कर लेंगे। नेक्स्ट है नागपुर शक्ति गृह परियोजना, Nagpur power station project Koradi नदी पर स्थित है, महाराष्ट्र में छोटी सी नदी है कोराडी रिवर, कोराडी रिवर है, और इस कोराडी नदी पर नागपुर शक्ति गृह परियोजना स्थित है और महाराष्ट्र में यह स्थित है। नागपुर जानते होंगे, आरएसएस का हेडक्वार्टर है, तो वैसे भी यह चर्चा में रहता है, विवादों में रहता है, तो आप जरूर सुने होंगे। तो नागपुर शक्ति गृह परियोजना, नागपुर पावर स्टेशन है प्रोजेक्ट, कोराडी नदी पर महाराष्ट्र में। आगे आते हैं नागार्जुन सागर प्रोजेक्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है नागार्जुन सागर प्रोजेक्ट जो है, और यह कृष्णा नदी पर है, आंध्र प्रदेश वाले भाग में है। आंध्र प्रदेश, देखिए तेलंगाना और आंध्र प्रदेश दो भागों में अब बढ़ चुका है, तो हमें ध्यान रखना है किस राज्य में कौन सा प्रोजेक्ट गया है, कौन सा डैम है। अच्छा, प्रोजेक्ट ना पूछे, यहाँ डैम पूछे तो वही बात हो गई, क्योंकि वहाँ प्रोजेक्ट भी चल रहा है तो पावर प्रोजेक्ट है, इसलिए प्रोजेक्ट है, तो डैम रहे तब भी आप सही लगाएंगे। तो नागार्जुन डैम जो है कृष्णा नदी पर आंध्र प्रदेश में स्थित है। अब आते हैं नाथपा झाकरी परियोजना। नाथपा झाकरी प्रोजेक्ट जो है सतलज नदी पर हिमाचल प्रदेश में ही स्थित है। देखिए सतलज, आपको इंडस रिवर पढ़ा चुके हैं, इसलिए आप कमेंट बॉक्स में एक और कमेंट करेंगे, सतलज नदी का उद्गम स्थल कहाँ है, सतलज नदी कहाँ से निकलती है। याद होगा ये कोई ताल करके हमने बताया था और वह तिब्बत में है, इतना गेस बता दिया। अब आप बताएंगे कमेंट बॉक्स में कि सतलज नदी का उद्गम स्थल क्या है। आगे चलते हैं, पंचेत बांध। पंचेत बांध जो है, पंचेत डैम, वह है दामोदर नदी पर झारखंड में, पंचेत डैम। इसे भी ध्यान रखेंगे कि पंचेत डैम जो है दामोदर नदी पर झारखंड में स्थित है। अभी झारखंड का एक और हमने देखा था तिलैया डैम, और एक और देखा था जो है वो बराकर नदी पर स्थित है तिलैया डैम। और यहाँ पंचेत बाँध जो है दामोदर नदी पर झारखंड में एक और डैम मिल गया, झारखंड के दो डैम मिल गए। अब पो पोचमपाड पोचमपाड परियोजना जो है यह महानदी पर स्थित है कर्नाटक में, ठीक है, महानदी पर कर्नाटक में पोचमपाड परियोजना स्थित है। अब आते हैं, इसे भी ध्यान रख लेंगे भाई, पोचमपाड परियोजना महानदी पर कर्नाटक में स्थित है। फिर है फरक्का डैम, फरक्का परियोजना, यह गंगा नदी पर बता रहे थे कि यहीं फरक्का से, फरक्का बैराज से गंगा नदी दो भागों में, एक हुगली वाले के रूप में और दूसरी पद्मा के रूप में। पद्मा के रूप में यह बांग्लादेश में चली जाती है, जबकि दूसरा पॉइंट जो है यह हुगली के रूप में वेस्ट बंगाल में बहती हैं। तो वही फरक्का डैम बनाया गया है, वही फरक्का डैम गंगा नदी पर स्थित है, कहाँ पे, पश्चिम बंगाल में। आते हैं बाण सागर परियोजना, यह देखिए आपके उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश की परियोजना है बाण सागर परियोजना, और यह सोन नदी पर स्थित, सोन नदी जो है सोन अमरकंटक की जो पीक से निकलती है और जाके पटना होते हुए और जाके गंगा नदी में मिल जाती है। कल हमने बताया था कि इसकी सहायक नदी एक रिहंद नदी है जो सोन में, सोनभद्र जिले में, उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले में जाके मिलती है। देखो उत्तर प्रदेश का सोनभद्र जिला ऐसा है कि इससे चार चार राज्यों की सीमा मिलती है। एक तरफ सोनभद्र के एक तरफ है मध्य प्रदेश, फिर उसके नीचे है छत्तीसगढ़, इसको सोनभद्र से मिलती है, फिर यहाँ पर झारखंड से सीमा मिलती है, और फिर इस तरफ है बिहार से सीमा मिलती है। तो सोनभद्र ऐसा जिला है, एकमात्र जिला है जिसकी सीमा चार राज्यों से मिलती है, और वह मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार चारों राज्यों से मिलती है। सोनभद्र उत्तर प्रदेश का जिला है, ठीक है। और उसी वहाँ पर यह सोन नदी बाण सागर परियोजना है, इलाहाबाद से भी होकर यह जाती ही है इसकी परियोजना, ठीक है। तो बाण सागर परियोजना बेसिकली यह सिंगरौली जिले से शुरू होती है सोन नदी में, तो यह मध्य प्रदेश में स्थित है। वहाँ बाण सागर डैम जो है वह सोन नदी पर मध्य प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट है भाखड़ा नांगल परियोजना, ये जो है जवाहरलाल नेहरू जी का बहुत बड़ा सपना था, उन्होंने इसको किया भी, और यह उस समय के इंडस्ट्री का बड़ा स्रोत था। भाखड़ा नांगल डैम सतलज नदी पर हिमाचल प्रदेश में स्थित है। टिहरी डैम के पहले यही भारत का सबसे ऊंचा डैम था, अब जो है इसका रिकॉर्ड टूट चुका है। टिहरी डैम भारत का सबसे ऊंचा डैम है। नेक्स्ट आते हैं भीमा परियोजना। भीमा प्रोजेक्ट जो है वह पावना नदी पर है, पावना नदी या पौना नदी, पावना नदी पर तेलंगाना में स्थित है भीमा प्रोजेक्ट, भीमा परियोजना। नेक्स्ट है माता टीला डैम। माता टीला डैम की ओर चलते हैं। ये अभी क्वेश्चन आया था यूपी के एग्जाम में, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। माता टीला डैम बताया था यमुना की कुछ सहायक नदियाँ चंबल, सिंध, बेतवा और केन, याद है? चंबल, सिंध, बेतवा और केन। तो यहीं पर जो है बेतवा नदी पर डैम जो है यूपी एमपी की सीमा के पास बाउंड्री पर हमीरपुर के आसपास वाले एरिया में माता टीला डैम है, बेतवा नदी पर उत्तर प्रदेश में है। यह है बात आप याद रखेंगे। आगे चलते हैं भाई। नेक्स्ट है रंजीत सागर डैम। रंजीत सागर डैम, यह रंजीत सागर डैम जो है रावी नदी पर जम्मू कश्मीर में बनाया गया है रंजीत सागर डैम। तो यह भी थोड़ा सा डिफरेंट है, इसलिए आप याद कर लेंगे कि रावी नदी पर जम्मू कश्मीर में। फिर वह महाराणा प्रताप सागर डैम, यह भी चंबल नदी पर राजस्थान में स्थित है, ठीक है। चंबल नदी पर राजस्थान में महाराणा प्रताप प्रोजेक्ट है या महाराणा प्रताप डैम है। सतलज, देखिए ध्यान रखना, यहीं बच्चे कंफ्यूज होंगे। सतलज डैम या सतलज परियोजना किस नदी पर स्थित है, और पहला ही ऑप्शन आपको सतलज मिल जाएगा, गलत है। सतलज डैम चिनाब नदी पर स्थित है जम्मू कश्मीर में, इसीलिए हमने बताया, इसको ध्यान रखना है। सतलज परियोजना चिनाब नदी पर जम्मू कश्मीर में स्थित है, इसे एकदम दिमाग में आप बैठा लेंगे। अब हम लोग यहीं से बात को समाप्त करेंगे, एक दो और हैं। सरदार परियोजना, सरदार सरोवर डैम, अभी बताया हमने कि गुजरात में है। सरदार सरोवर प्रोजेक्ट नर्मदा नदी पर गुजरात में स्थित है, ठीक है। तीसरा आप नाम आप लोग बताएंगे, सरदार सरोवर डैम नर्मदा नदी पर गुजरात में स्थित है। देखिए सरदार वल्लभ भाई पटेल की मूर्ति भी गुजरात में ही है, तो ऐसे भी याद कर सकते हैं कि दुनिया की यह सबसे बड़ी स्टैच्यू है और इसे स्टैच्यू ऑफ यूनिटी का नाम दिया गया है। तो वैसे उसी सरदार सरोवर डैम जो है वह नर्मदा नदी पर गुजरात में स्थित है। और लास्ट में हिडकल प्रोजेक्ट, हिडकल परियोजना, यह घाट प्रभा नदी है, अभी आप लोग पढ़ेंगे भी जो lekhpal के पेड वाले ग्रुप में हैं। तो घा घाट प्रभा नदी यह कर्नाटक में स्थित है। कर्नाटक के के देखिए यह कृष्णा की सहायक नदी है। घाट प्रभा, माल प्रभा, दूध गंगा, ये सब कृष्णा नदी है, अभी ये पढ़ेंगे, उसकी सहायक नदी है। तो उस घाट प्रभा नदी पर हिडकल प्रोजेक्ट, हिडकल डैम बना हुआ है जो कर्नाटक राज्य में स्थित है। तो इसी के साथ यह पावर प्रोजेक्ट को हम लोग पढ़ेंगे, इसकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी। तब तक आप इसको देख के और एक दो बार देख के एकदम दिमाग में बैठा लेंगे। यह मान कर चलिए कि यहाँ से एक क्वेश्चन जरूर होगा, ठीक है। तो आज की क्लास को यहीं पर समाप्त करेंगे। हम जानबूझकर ऑफलाइन मोड में यह बनाएं जिससे आपका पूरा ध्यान इस पर हो, और एक बार आपने अच्छे से पढ़ लिया तो फिर यहाँ से आपके क्वेश्चन गलत नहीं होंगे। Okay, thank you.